तो आज की ये जो हमारी रेसिपी है, यह है trending बटर garlic पराठा। जिन लोगों को पराठा बनाने के लिए बहुत ही इजी प्रोसेस चाहिए, जैसे कि जिनको आटा गूंदना नहीं है या फिर पराठा बनाने के लिए बेलना नहीं है, उनके लिए ये बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। बस इसे नॉर्मल पराठा से बनाने में एक या दो मिनट ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि इस पराठा को सेकने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा वक्त लगता है। तो शुरुआत करते हैं आज की हमारे रेसिपी के साथ। तो सबसे पहले हमें दो टेबलस्पून या फिर दो बड़े चम्मच butter को मेल्ट करके लेना है। अब इस butter में आपको एक बड़ा चम्मच लहसुन को ग्रेट करके लेना है और इस लहसुन को इस butter में अच्छे से पका के लेना है। इस लहसुन को आपको कच्चा नहीं यूज़ करना है पराठे में, अदरवाइज़ जो आपका पराठा है वो स्वाद में अच्छा नहीं लगेगा। बस याद रहे, इस लहसुन को ज़्यादा आपको ब्राउन नहीं करना है, ज़्यादा जलाना नहीं है, बस उसे हल्का सा पका के लेना है इस butter के साथ। इसी से उसे पराठा को अच्छा स्वाद आएगा। इसके बाद हमें एक बाउल में आधा कप गेहूँ का आटा लेना है। आप यहाँ पे आधा मैदा और आधा गेहूँ का आटा भी यूज़ कर सकते हो। इसमें हमें स्वाद अनुसार नमक लेना है और फ्रेशली चॉप्ड हरा धनिया लेना है। इसके बाद हमें जो butter और garlic का यानी लहसुन और butter का जो मिक्सचर हमने रेडी किया था उसे इसमें मिक्स करके लेना है अच्छे से। इसके बाद इसमें हमें थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाना है और इसका एक हमें पतला सा बैटर बना के लेना है। आपका ये जो बैटर है ये ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए या फिर ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। बस पोरिंग कंसिस्टेंसी का आपको यहाँ पे बैटर बनाना है, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से हम डोसे के लिए बनाते हैं। ज़्यादा पतला बैटर आपको नहीं बनाना है। इस बात का आपको यहाँ पे खास करके ध्यान रखना है। तो आप देख सकते हो मैंने जितना आटा लिया था उतना ही पानी इसमें लिया है, उससे ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा पानी मैंने दो या तीन टेबल स्पून ऊपर इसमें पानी मिला के बस इसका एक अच्छा सा बैटर बना के लिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह के आपको कंसिस्टेंसी का इस पराठे के लिए बैटर चाहिए। तो ये जो पराठा है liquid dough का, इसे बनाने के लिए आपको कंपलसरी नॉनस्टिक पैन का ही यूज़ करना है। इस पैन को आपको हल्का सा गर्म करके उस पर इस तरह से थोड़ा सा बैटर लेके इसे अच्छे से चारों तरफ से फैला के लेना है। इसे ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, बिल्कुल मीडियम थिकनेस का ही बनाना है। और जब इस तरह से ऊपर की साइड अच्छे से पक जाएगी तब आपको इसे फ्लिप करना है। तो बिल्कुल इसी तरह से आपको दोनों भी साइड को बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पे ही अच्छे से सेक के लेना है। तो आप देख सकते हो ये इजीली पैन से अलग हो जाता है और अच्छे से इसे आप सेक सकते हो। तो दूसरी साइड को इस तरह से फ्लिप करने के बाद आपको इसे हल्का सा बिल्कुल हल्के हाथ से इसे प्रेस कर करके अच्छे से सेक के लेना है। याद रहे आपको यहाँ पे गैस को बिल्कुल भी हाई फ्लेम पे नहीं लेना है। अगर आप चाहो तो ऊपर से दोनों भी तरफ से आप इसे butter या फिर घी लगा सकते हो और इस पराठे को इस तरह से अच्छे से सेक के बिल्कुल गर्मा गर्म सर्व कर सकते हो। तो ये जो पराठा है ये नॉर्मल पराठा से बनाने में आपको एक या दो मिनट ज़्यादा वक्त लगता है, इसे सेकने में आपको ज़्यादा वक्त लगता है, लेकिन इसकी जो टेस्ट है ये बहुत ही लाजवाब होती है।
ये टेस्ट में नॉर्मल पराठा की तरह ही अच्छा लगता है। बिल्कुल आप इसे गर्मा गर्म करके सर्व कर सकते हो किसी भी चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ। तो ये जो पराठा है, ये आप ज़रूर घर पे बना के देखना और मेरी आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना।